Hello students, this is Komal, your SST educator. Welcome back to your favorite channel Magnet Brains. Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्थ तक की। CBSE बोर्ड के कोर्सेज के साथ साथ आपको अदर स्टेट बोर्ड के भी कोर्सेज अवेलेबल है इन हिंदी मीडियम, जैसे कि UP board, Bihar board, Delhi board के कोर्सेज प्रॉपर सिस्टमैटिक वे में। कोई दिक्कत परेशानी आपको नहीं होगी। डेली प्रैक्टिस सेट्स के क्वेश्चंस भी मिलेंगे, प्रैक्टिस भी करते जाइएगा। ई बुक्स और E-Notes की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, तो भटकने की बात भाई नहीं बनती है। सो, आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है एटमॉस्फेयर। चलो बिना टाइम लिए पहले आप अपना काम कर दो, like and share, then next जो हम लास्ट क्लास का जो हमने पढ़ा था उसका रिवीजन करेंगे क्योंकि मस्ट है। तो आप क्या करो, फटाफट से पहले तो लाइक कर दो, सेशन को लाइक करो और शेयर करो। बिल्कुल इसमें कोई कंजूसी नहीं करनी चाहिए, खुल के बिल्कुल अपना जो है वो करें, क्या बोल सकते, प्रदर्शन करें कि देखिए मैम हम आपके साथ हैं, आपने जैसा बोला हम आपकी बात मान रहे हैं। क्लियर हुआ? तो फटाफट से क्या कर दीजिए, लाइक कर दीजिए एंड प्लीज शेयर कर दीजिए। ओके चलो फिर लास्ट क्लास का जरा हमने जो ओशंस पढ़े थे ना उनके बारे में डिस्कस करेंगे। किसी ओशन का शेप सर्कुलर था, किसी का एस शेप था, किसी का ट्रायंगुलर शेप था। तो ये बड़े ही इंटरेस्टिंग ये जो शेप आ गए, पूछूंगी मैं आपसे भाई कौन से कौन से कॉन्टिनेंट के शेप थे, ठीक है। पहले लाइक एंड शेयर करो फिर चलो। अच्छा मुझे ये बताओ, एस शेप, ट्रायंगुलर शेप और सर्कुलर शेप कौन से कौन से कॉन्टिनेंट का था? क्वेश्चन मार्क बना दिए मैंने, आंसर करो फटाफट से। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड कॉन्टिनेंट बोल रही हूँ। कौन से कौन से ओशन के ये शेप थे? एस किसका था, ट्रायंगुलर किसका था, सर्कुलर किसका था? जल्दी जल्दी से बताओ। हमने पढ़े थे हमारे मेन मेन फाइव हमारे कौन से कौन से ओशन पढ़े थे, ये भी याद है कि भूल गए? हमने देखा था पैसिफिक ओशन है जिसको लार्जेस्ट कहा जाता है, पैसिफिक ओशन हो गया। उसके बाद हमारा कौन सा था, अंटार्कटिक, अटलांटिक ओशन हो गया। देखो मैं अंटार्कटिक, ये आर्कटिक, अटलांटिक है ना, और अंटार्कटिका, ये थोड़ा सा ऐसा हो रहा है कि जैसे मेस्ड अप हो रही हैं चीज़ें, बट डोंट वरी। पहला पैसिफिक ओशन, सेकंड हमारा जो है अटलांटिक ओशन, उसके बाद हमने देखा था इंडियन ओशन, फिर हमने सदर्न ओशन, उसके बाद कौन सा देखा था हमने आर्कटिक ओशन। फाइव हमारे मेजर जो है ओशन थे। और मुझे ये बताओ पहले यस और नो में कि क्या ये जो ओशंस हैं इंटरकनेक्टेड हैं कि नहीं? यस और no, are these oceans interconnected और नॉट? ये जो ओशंस है, आर दीज ओशंस भाई इंटरकनेक्टेड और नॉट? बताओ क्या ये ओशंस इंटरकनेक्टेड है? नहीं तो बिल्कुल ये इंटरकनेक्टेड है। अब बात करें हम एस जो है हमारे शेप की, ये किसका है? जो एस शेप हमने देखा था अटलांटिक ओशन का था। किसका था? अटलांटिक ओशन का था। एस जो शेप था वो अटलांटिक ओशन का था। ट्रायंगुलर शेप हमने देखा था हमारे ही इंडियन ओशन, हमारे इंडिया के ही नाम की बात जो पढ़ा था इंडियन ओशन का। सर्कुलर हमने देखा था पैसिफिक ओशन का। तो ये शेप अलग अलग हमने समझे थे और इनकी स्पेशलिटी भी हमने बहुत अच्छे से लास्ट क्लास में पढ़ी थी। अच्छा ये बताओ कि ओशन में, ओशन जो है हमारा कितना जो है परसेंटेज कवर करता है? ओशन हमारा, ओशन का परसेंटेज ये बताना है, 0.03 है ना, 97.2, 2.28, कितना परसेंट जो है ओशन हमारा वाटर को कवर करता है? मतलब हाइड्रोस्फीयर का जो सबसे ज्यादा पार्ट कौन कवर करता है? ओशन कवर करता है। अब कितना कवर करता है? तो ऑब्वियसली जब मैंने बोली गई सबसे ज्यादा तो 97.2 भाई जो पार्ट है कौन कवर करता है? हमारा ओशन कवर करता है। बट हम इसको यूज क्यों नहीं कर पाते? जब हम कह रहे हैं कि 97% परसेंटेज कवर करता है तो क्यों नहीं यूज कर पाते? क्योंकि इसका जो वाटर होता है कैसा होता है? सॉल्टी। इसका जो वाटर कैसा होता है? सॉल्टी वाटर होता है, खारा पानी होता है। क्लियर हुआ? आया समझ में कैसा वाटर होता है भाई? सॉल्टी वाटर होता है। हमारे यूज करने लायक सिर्फ इतना होता है, ह्यूमन बींग्स के कंजम्पशन के लिए सिर्फ यही होता है 0.03। ह्यूमन बींग्स के कंजम्पशन के लिए सिर्फ यही होता है 0.03। क्लियर हुआ? मतलब ये क्या है, इतना ये हमारे पास फ्रेश वाटर है। तो इसीलिए मैंने आपको लास्ट क्लास में ये भी बोला था जाते जाते एंड में कि आपको क्या करना है, आपको भाई वाटर को सेव करना है। हम आपको क्वेश्चन आ रहा होगा कि हम बोलते हैं अर्थ को, अर्थ ब्लू प्लैनेट है, अर्थ एक ब्लू प्लैनेट है, खूब सारा उसमें वाटर है, कितना ऑलमोस्ट 71% जो है वाटर कवर करता है, 71% वाटर और 29% लैंड। अब जब हम कह रहे हैं 71% जो है वाटर कवर करता है तो हम क्या कर सकते हैं, उसको एक्सप्लो वो करें, ख़राब करें पानी को, नहीं पॉल्यूट करें, नहीं उसको भी क्या है, उसमें से भी 97 किसके पास जाता है, ओशन के पास, जिसका पानी कैसा होता है, बहुत ज़्यादा सॉल्टी होता है। क्लियर हुआ? तो हम उसको यूज़ नहीं कर सकते। आया समझ में? तो ये लास्ट क्लास में हमने बहुत सारी ऐसी चीज़ें पढ़ी थी, अलग अलग ओशंस के बारे में पढ़ा था। क्लियर? अच्छा, अब बारी है इस किसके बारे में पढ़ने की, एटमॉस्फेयर की। एटमॉस्फेयर में क्या आता है? एटमॉस्फेयर में आता है भाई एयर और गैसेस। क्या आएगा एटमॉस्फेयर में? एटमॉस्फेयर में आती है एयर और गैसेस। क्या आएगा? एटमॉस्फेयर, एयर और gases. The earth is surrounded by a layer of gas called the atmosphere. जो हमारा अर्थ है, हमारा अर्थ क्या है, जैसे मैं बना दूं, हमारा ये अर्थ है, एक लेयर के थ्रू क्या है, एक लेयर है, चलो व्हाइट कलर से लेयर बना देते हैं, सराउंडेड है, एक लेयर ने अर्थ को सराउंड करके रखा हुआ है इस तरीके से।
आसपास ऐसे है, सराउंड करके रखा है। तो ये जो लेयर है किसकी है ये, इसको क्या बोलते हैं? Surrounded by layer of gas called the atmosphere. ये किसकी लेयर है? गैस की। इसको हम क्या बोलते हैं? एटमॉस्फेयर बोलते हैं। क्लियर हुआ? इसको हम क्या बोलते हैं? एटमॉस्फेयर बोलते हैं। The earth is surrounded by a layer of gas called the atmosphere. The thin blanket of air is an integral and important aspect of the planet. जो थिन ब्लैंकेट है किसकी? जो हवा की, जो पतली सी एक चादर जैसी रहती है हवा की, इंटीग्रल, इंटीग्रल और इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है प्लैनेट के लिए। मतलब अगर ये नहीं होगा ना तो सन की जो हीट है वो डायरेक्ट आएगी हम पर और हम क्या हो जाएंगे भाई, जले हुए केक की तरह हो जाएंगे। जैसे केक जब जल जाता है, हम बनाते हैं ना, बेक करते हैं, तो ऐसे ही हम भी जल जाएंगे। तो ये जो ब्लैंकेट है ये क्या करता है भाई, कवर करके रखता है। और अर्थ क्या बोलता है कि मुझे भाई तुम प्रोटेक्ट करो, सन की हीट को मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता इतना ज़्यादा, तो भाई मैं तुम्हें चादर की तरह ओढ़ लेता हूँ, तुम मेरे आसपास रहो। ग्रेविटेशनल फोर्स के थ्रू अर्थ क्या करता है, ये जो लेयर है इसको, एटमॉस्फेयर को अपने से बिल्कुल अपने पास रखता है। ग्रेविटेशनल फोर्स, जैसे मैं पेन ऐसे गिराऊंगी तो नीचे ही गिरेगा, ना इधर जाएगा ना उधर जाएगा ना उधर जाएगा, सीधे नीचे जाएगा, ठीक है। तो ऐसे ही जो लेयर है अर्थ क्या करता है, अपने पास ऐसे होल्ड करके रखता है कि भाई तुम मुझसे दूर मत जा, तू मेरे पास ही रहे, नहीं तो ना ये सन की हीट आएगी और मैं जला हुआ केक बन जाऊंगा, मेरे अंदर जो लोग हैं वो जले हुए केक की तरह हो जाएंगे। Clear? It provides us with the air we breathe and protect us from the harmful effects of sun rays. ये हमें क्या प्रोवाइड करता है? ये ऐसी एयर हमें प्रोवाइड करता है जो हमें सांस लेने के लिए काम आती है। और सांस लेना जीवन के लिए एक बहुत ही अत्यंत अत्यंत महत्वपूर्ण चीज़ है भाई। बिना सांस लिए काम कैसे चलेगा? बिना ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, जैसे हम ऑक्सीजन लेते हैं, जो प्लांट्स है वो कार्बन डाइऑक्साइड इनहेल करते हैं, तो उनके लिए और हमारे लिए गैसेस जो एयर है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ में और क्या करता है ये, हमें जो हार्मफुल इफेक्ट आते हैं, सन की जो हार्मफुल रेज आती है उससे प्रोटेक्ट करता है। The atmosphere extends up to the height of about 1600 kilometers. जो एटमॉस्फेयर है वो उसकी हाइट कितनी, कितना एक्सटेंड कर सकता है? 1600 किलोमीटर्स तक। कितना एक्सटेंड कर सकता है? 1600 किलोमीटर्स तक। ये क्या है? ये एटमॉस्फेयर की भी अपनी अपनी अलग अलग लेयर्स है। ये क्या है? अर्थ है जैसे, तो यहाँ से इसकी वन बाय वन, जैसे अर्थ है तो यहाँ से इसकी वन टू थ्री इस तरीके से लेयर स्टार्ट हो जाती है। इतने ऊपर तक नहीं रहती, बहुत ज़्यादा रहेगी उसी में ही, इतने ही, इतने में जो कवर करके रखा है, बट उसमें भी जो पत-, अपना अपना एक पोर्शन रहेगा, इनकी लेयर रहेगी। ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, मीजोस्फेयर, थर्मोस्फेयर और एग्जॉस्फेयर। ये क्या रहती है? ये एटमॉस्फेयर की लेयर है। ये क्या है? ट्रोपोस्फेयर फर्स्ट लेयर होती है, सेकंड होती है स्ट्रेटोस्फेयर, थर्ड होती है मीजोस्फेयर, फोर्थ होती है थर्मोस्फेयर, फिफ्थ होती है एग्जॉस्फेयर। क्लियर हुआ? पहली होती है हमारी ट्रोपोस्फेयर, ये दिख रही है इस तरीके से। सेकंड स्ट्रेटोस्फेयर, क्लियर? मीजोस्फेयर, यहाँ पे भाई मीडियोरॉइड्स वगैरह आते हैं, यहाँ पे बर्न होने लग जाते हैं। थर्मोस्फेयर हमारे रेडियो वगैरह ट्रांसमिशन के लिए बढ़िया रहता है, थर्मल उसके लिए। एग्जॉस्फेयर थिन, जो बिल्कुल एग्जिस्ट मतलब एग्जिट बाहर ही जा रहे हैं अब, तो थिन सी लेयर होती है इसमें। क्लियर हुआ? आया समझ में? ये क्या है? ये एटमॉस्फेयर की लेयर है, ठीक है। ये जो हम पढ़ रहे हैं ना बायोस्फेयर, हाइड्रोस्फेयर, ये जो आपने अभी तक पढ़ा तो वो अलग है और ये अलग है। ये एटमॉस्फेयर की लेयर है। तो एटमॉस्फेयर की लेयर कौन सी कौन सी है? सबसे फर्स्ट होती है ट्रोपोस्फेयर, फिर उसके बाद स्ट्रेटोस्फेयर, फिर मीजोस्फेयर, फिर फोर्थ थर्मोस्फेयर, फिर फिफ्थ एग्जॉस्फेयर। क्लियर आया समझ में? एटमॉस्फेयर के बारे में हमने क्या देखा? बहुत अच्छी चीज़ देखी कि ये अर्थ को सराउंड करके रखती है। अर्थ इसको ब्लैंकेट की तरह अपने पास रखता है, क्योंकि अगर ऐसा नहीं होगा तो अर्थ को जो सन की रेज आएगी, जो सन की वेव्स आएगी या रेज आएगी जो भी, उससे क्या होगा? इम्पैक्ट पड़ेगा भाई हमारा अर्थ में जो हम लिविंग बींग्स हैं उनको प्रॉब्लम होगी, पॉसिबल नहीं हो पाएगी लाइफ, ठीक है। और ये हमें क्या देता है? साथ में ऐसी एयर देता है जो ब्रीदिंग के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, सांस लेने के लिए। क्लियर? इतना समझ में आया कि नहीं आया? आया ना समझ में? अच्छा, अभी तक भी लाइक किया कि नहीं किया? फटाफट से लाइक कर दो अगर अभी तक लाइक नहीं किया हो, फटाफट से लाइक कर दीजिए अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया हो तो। चलो, the atmosphere is divided into five layers. जो एटमॉस्फेयर है किसमें डिवाइडेड है? पांच लेयर्स में डिवाइडेड है atmosphere. Atmosphere is divided into five layers based on composition, temperature and other properties. किस पर बेस्ड? भाई ऑन कंपोजिशन के बेसिस पे, टेम्परेचर के बेसिस पे और अदर प्रॉपर्टीज के बेसिस पे जो है हमारा एटमॉस्फेयर है फाइव लेयर्स में डिवाइडेड है। जैसे कि अभी मैंने आपको बताया फाइव लेयर्स जो हम देख रहे हैं, troposphere, stratosphere, mesosphere, thermosphere, exosphere, तो फाइव लेयर्स में क्या है, डिवाइडेड है। These layers starting from the earth surface, ये अर्थ के सरफेस से स्टार्ट होती है, जैसे यहाँ से ऐसे स्टार्ट हो जाएगी इस तरीके से। तो these layers starting from earth surface are called the troposphere. अब जो अर्थ की सरफेस से स्टार्ट होगी तो पहली हमें मिल जाएगी ये ट्रोपोस्फेयर, जैसे पहली है ट्रोपोस्फेयर, फर्स्ट, फर्स्ट है हमारी ट्रोपोस्फेयर, फिर स्ट्रेटोस्फेयर सेकंड, देन उसके बाद मीजोस्फेयर थर्ड, फिर fourth thermosphere, then fifth exosphere. Clear आया समझ में? इस तरीके से जैसे हमारा अर्थ है, ये हमारा क्या है, ये हमारा अर्थ है, तो पहली लेयर, फर्स्ट लेयर जो हम देखेंगे ये कह रहे हैं ट्रोपोस्फेयर, ऐसे स्टार्ट हो जाएगी यहाँ से, ठीक है, फर्स्ट। सेकंड बोल रहे हैं स्ट्रेटोस्फेयर है, ठीक है, थर्ड है हमारी मीजोस्फेयर, फोर्थ है थर्मोस्फेयर, फिर फिफ्थ है एग्जॉस्फेयर। तो जो अर्थ का सरफेस है तो यहाँ से पहली लेयर स्टार्ट होगी बनना, troposphere, stratosphere, mesosphere, thermosphere, exosphere. और अर्थ, ये हमारा अर्थ है तो अर्थ को इस तरीके से पूरा ऐसे सराउंड करके रखा हुआ है, ये हमने देखा था कैसे इस तरीके से भाई सराउंड करके रखा हुआ था, ठीक है, ऐसे ये मतलब एटमॉस्फेयर ने अर्थ को इस तरीके से सराउंड करके रखा है। तो जब एटमॉस्फेयर ने अर्थ को इस तरीके से सराउंड करके रखा है तो इसी ये जो लेयर है इन्हीं में पांचों लेयर रहेगी, बट पहली ये आएगी, सेकेंड ये, फिर थर्ड ये, फोर्थ और फिर फिफ्थ लास्ट में एग्जॉस्फेयर। क्लियर हुआ? आया समझ में? वैसे यहाँ वन बाय वन बना ही हुआ है, बट आप ही समझो कि अर्थ के सरफेस से बोला है ना कैसे स्टार्ट होती है, तो इस तरीके से स्टार्ट होती है। The atmosphere is composed mainly of nitrogen and oxygen, which make up about 99% of clean and dry air. Atmosphere में जैसे मैंने बोला एयर आती है तो एटमॉस्फेयर में गैसेस भी रहती हैं। गैसेस कौन सी कौन सी रहेगी इसमें? जो गैसेस रहेंगी मेनली कौन सी गैसेस है? नाइट्रोजन और ऑक्सीजन। मेनली कौन सी गैसेस है इसमें? नाइट्रोजन है एंड ऑक्सीजन है, which makes up about 99% of clean and dry air. जो क्या बनाएगा? 99% जो है क्लीन और ड्राई एयर इसमें रहेगी। क्लियर? नाइट्रोजन 78% है, ऑक्सीजन 21% है। मतलब ये जो गैसेस हैं, जो एटमॉस्फेयर में गैसेस प्रेजेंट है, उसमें सबसे ज़्यादा पोर्शन किसका है? नाइट्रोजन का। उसमें सबसे ज़्यादा पोर्शन किसका है? नाइट्रोजन का, 78%। देन किसका है? देन ऑक्सीजन का है 21%। ठीक है, फिर जो अदर गैसेस हैं, जैसे कौन सी कौन सी हो गई अदर गैसेस में? कार्बन डाइऑक्साइड हो गई, आर्गन हो गई, और अदर जो है वो टोटल मतलब वो कितना बनाती है? 1% बाय वॉल्यूम। तो सबसे ज़्यादा अगर हम कहें नाइट्रोजन, फिर उसके बाद ऑक्सीजन, देन उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड, आर्गन और जो अदर गैसेज है 1% में इंक्लूड होती है। क्लियर हुआ? आया समझ में? तो इतनी चीज़ हमने नोटिस करी कि एटमॉस्फेयर में एयर तो रहेगी, साथ में गैसेस भी होती हैं। एयर की जो एटमॉस्फेयर की हमने लेयर्स देख ली, साथ में हमें ये भी पता है कि गैसेस कौन सी कौन सी प्रेजेंट होती है, तो ऑक्सीजन रहेगी, नाइट्रोजन रहेगी, कार्बन डाइऑक्साइड, आर्गन और भी अदर गैसेस। लेकिन सबसे ज़्यादा परसेंटेज किसका रहता है? नाइट्रोजन का है, 78%। उसके बाद सेकंड नंबर पे आता है ऑक्सीजन, जिसका परसेंटेज कितना है? 21%। क्लियर हुआ? आया समझ में कि नहीं आया? और बाकी जो परसेंटेज है वो अदर गैसेस के लिए। क्लियर? तो एटमॉस्फेयर क्या है, ये भी इंपॉर्टेंट डोमेन है, क्योंकि चैप्टर क्या है हमारा? मेजर डोमेन। तो हमने देखा लैंड रहने के लिए, भाई लैंड में कॉन्टिनेंट वगैरह आते हैं, इंपॉर्टेंट है। हाइड्रोस्फेयर में ओशंस वगैरह हमने देखे तो इंपॉर्टेंट है ना। फिर हम एटमॉस्फेयर देख रहे हैं, एटमॉस्फेयर में क्या है? एयर है भाई, हवा ब्रीदिंग के लिए, गैसेस है, दैट मीन्स ये भी इंपॉर्टेंट है। क्लियर? इतना समझ में आया ना? कमेंट में बताओ फटाफट से। मैं इसीलिए आराम से आपको पेशेंटली बहुत अच्छे से समझा रही हूँ, बिना किसी जल्दबाजी के, बिना किसी टेंशन के, बहुत आराम से समझा रही हूँ, बिल्कुल हल्के से। ठीक है, चलो Oxygen is the breath of life while nitrogen helps in the growth of living organisms. Oxygen किस लिए ज़रूरी होती है? इनहेल करने के लिए। अगर अभी मुझे ऑक्सीजन ना मिले तो मैं बस ऊपर, तो ज़रूरी है ब्रीदिंग के लिए, लाइफ एग्जिस्टेंस के लिए ऑक्सीजन बहुत ज़रूरी है। सिर्फ ऐसा नहीं कि ब्रीदिंग के लिए, सांस लेने के लिए, तो सांस नहीं ले पा रहे तो ज़िंदगी चल जाएगी, सांस ही तो ज़रूरी है। हम बोलते हैं ना, अरे जैसे मूवीज़ देखते हैं, सांस चेक करते हैं, ऐसे नोज़ के पास ले आते हैं, he is no more, she is no more, इसकी साँसें नहीं चल रही है, डॉक्टर साहब इसकी साँसें नहीं चल रही, इसकी साँसें बंद हो गई, तो हम समझ जाते हैं ना कि बस अब क्या हो गया, प्राण पखेरु उड़ गए हैं। क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन नहीं मिली, डेथ हो गई। हम बोलते हैं ना ऑक्सीजन की बॉटलें लग रही है, ऑक्सीजन लग रहा है, ऑक्सीजन चढ़ रहा है, दैट मीन्स ऑक्सीजन की बॉडी में कम कमी होना दिक्कत वाली बात है। क्लियर वो जैसे कोविड हुआ था तो उस टाइम पे लोगों को ऑक्सीजन की कमी बहुत होने लग गई थी, बहुत ज़्यादा। जैसे मेरे चाचा को हुआ था, मेरी कज़न को हुआ था, तो ऑक्सीजन लेवल जो था उनका काफ़ी कम हो गया था, तो बहुत ज़्यादा दिक्कत की बात हो गई थी, उन्हें फिर क्या, अ, जो है एडमिट करना पड़ा था हॉस्पिटल में। तो ऑक्सीजन इंपॉर्टेंट है, तो oxygen is breath of life, भाई लाइफ के लिए बड़ी ही ज़रूरी है। ऐसे ही नाइट्रोजन की बात करें तो nitrogen helps in growth of living organisms. जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उनकी ग्रोथ के लिए, उनके बढ़ने के लिए नाइट्रोजन एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। Carbon dioxide though presence in minute amount is important as it absorbs heat radiated by the earth, thereby keeping the planet warm. Carbon dioxide का भी अपना रोल है, भले ही ऐसा ज़्यादा बहुत ऐसा वो नहीं है, लेकिन एक कह रहे हैं कि carbon dioxide though present in minute amount, ज़्यादा ऐसे बहुत अमाउंट में कार्बन डाइऑक्साइड है नहीं, क्योंकि हमने देखा था नाइट्रोजन कितना है, 78 है, ऑक्सीजन कितना है हमने देखा 21%, देखा ना अभी जस्ट पीछे की स्लाइड में दिखाऊं तो यहाँ देखा ना 78% 21%। अब क्या कह रहे हैं, बात आ जाती है कार्बन डाइऑक्साइड की, तो कार्बन डाइऑक्साइड क्या रोल प्ले करता है? अब अर्थ में जो है इसको रीड करते समझते हैं, इट एब्जॉर्ब्स, अलग कलर से करते हैं, it absorbs heat radiated by the earth thereby keeping the planet warm. अब अर्थ हीट कैसे हो रहा है, अर्थ में गर्मी कैसे आ रही है? सन की रेस के थ्रू, सूर्य की किरणें अर्थ पे पड़ रही है। अब क्या हो रहा है, जो हीट है वो क्या कर रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड क्या काम कर रही है, उसको एब्जॉर्ब कर ले रही है। हम बोलते हैं ना अरे ये कपड़ा गीला हो गया, इसने पानी को एब्जॉर्ब कर लिया, सोख लिया, अपने अंदर ले लिया। तो ऐसी कार्बन डाइऑक्साइड क्या करती है, जो हीट है, जो अर्थ, जब अर्थ भी गर्मी ऐसे गरम गरम नि-, गर्मी निकालता है तो क्या करता है, अर्थ में जो हीट आई सन की, तो उसको कैप्चर करके रखता है कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, कैप्चर कर लेगा, एब्जॉर्ब कर लेगा, जो किस लिए इंपॉर्टेंट होती है, प्लैनेट को वार्म रखने के लिए इंपॉर्टेंट होती है। तो इसीलिए कार्बन डाइऑक्साइड का भी एक इंपॉर्टेंट रोल है। अगर कार्बन डाइऑक्साइड जो हीट अर्थ से ऐसे निकल रही है, जो सन से आई अर्थ में आई, तो अर्थ से जो हीट हो रही है, तो उसको अगर ये एब्जॉर्ब नहीं करेगी तो हमारा प्लैनेट वार्म नहीं रहेगा, हमारा प्लैनेट फिर क्या रहेगा, ठंडा रहेगा। तो जब ठंडा रहेगा तो सही नहीं है, मतलब क्लाइमेट सही नहीं रहेगा, क्या सर्वाइवल के लिए पॉसिबल है? तो बैलेंस एनवायरनमेंट रहने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। क्लियर हुआ, आया समझ में? हाँ, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड का जब कह सकते हैं ज़्यादा ही ज़्यादा ही रोल हो जाए, तब फिर बात आ जाती है क्या, ग्लोबल वार्मिंग की जिसको हम बोलते हैं। It is also essential for the growth of plants. और ये किसके लिए एसेंशियल है? प्लांट्स के ग्रोथ के लिए भी बहुत ज़्यादा क्या है, एसेंशियल है। The density of the atmosphere varies with height. जो एटमॉस्फेयर की डेंसिटी है वो हाइट के साथ भाई बदलती है, मतलब फर्क पड़ता है उसमें, ठीक है। अब हम बोल रहे हैं एसेंशियल क्यों है प्लांट के ग्रोथ के लिए। अच्छा, हम क्या करते हैं, ह्यूमन बींग्स क्या करते हैं, ह्यूमन बींग्स कार्बन डाइऑक्साइड को क्या करते हैं, ह्यूमन बींग्स कार्बन डाइऑक्साइड को क्या करते हैं, एक्सहेल करते हैं। जैसे मैंने इनहेल करा ऑक्सीजन को, तो मैंने एक्सहेल क्या किया, क्या निकला, कार्बन डाइऑक्साइड। अब मैंने तो एक्सहेल करी कार्बन डाइऑक्साइड, जो प्लांट्स है ना, प्लांट ट्रीज, वो क्या करेंगे, वो अब कार्बन डाइऑक्साइड को इनहेल करेंगे, जो उनकी लाइफ ग्रोथ के लिए ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट है। तो इसीलिए कार्बन डाइऑक्साइड एसेंशियल होती है प्लांट के ग्रोथ के लिए। जैसे ऑक्सीजन है ना हमारे लिए एसेंशियल, वैसे ही प्लांट के ग्रोथ के लिए कार्बन डाइऑक्साइड एसेंशियल है। The density of atmosphere varies with height. It is maximum at the sea level and decreases rapidly as we go up. जैसे, जैसे ये ऊपर जा रहे हैं, जैसे माउंटेन एरिया ये ऊपर जाएँगे तो क्या होगा, क्या बोल रहे हैं, जो सी लेवल पे, जो जिसकी बात करें हम एटमॉस्फेयर इसकी बात करें तो सी लेवल पे ये सही रहेगा, सी लेवल पे जो है मैक्सिमम रहेगा और जैसे जैसे हम ऊपर जाएँगे तो डिक्रीज होने लगेगा, डिक्लाइन होने लगेगा। You know the climbers experience problem in breathing due to this decrease in the density of air. हम ये देखते हैं कि जब बोलते हैं ना कि पहाड़ों में चढ़ना आसान है, मतलब हम ऐसा सोचते हैं कि पहाड़ों में चढ़ने से बस सिर्फ हमारे पैर दुखते हैं, नहीं, ब्रीदिंग इश्यूज हो जाते हैं। अब जैसे पहाड़ों में ऊपर ऊपर तक चढ़ते जाएँगे ना तो इनको ऑक्सीजन की बॉटल्स अपने पास रखनी पड़ती है ना, क्योंकि वो मिल नहीं पाता, डिक्रीज हो जाती है डेंसिटी एयर की। तो सी लेवल नीचे से ही रहेगा, जैसे जैसे हम पहाड़ में और ऊपर और ऊपर और ऊपर जाएँगे ना तो क्या होगा भाई, ऑक्सीजन की कमी होने लगेगी, बहुत ज़्यादा दिक्कत होने लगी, इवन डेथ भी हो सकती है, और डेथ होती भी है। जो पहाड़ चल चढ़ते हैं, जो माउंटेनियर होते हैं, जैसे हम बोलते हैं ना कि माउंट एवरेस्ट पे चढ़ाई करी, ये पर्वत पे चढ़े, उस पहाड़ पे चढ़े, तो भाई पूरी तैयारी, पूरी प्रैक्टिस, बॉडी उतनी रेडी हो तभी जा सकते हैं। ऐसा नहीं कि बस मन करा आज उठे चलो आज तो मैं पहाड़ चढ़ूँगा, ऐसे नहीं होता। पूरा आपको फिजिकली उसके लिए फिट और प्रिपेयर रहना पड़ता है, तैयारी रखनी पड़ती है। तो you know the climbers experience problem, climbers जो चढ़ते हैं माउंटेनियर, जो पहाड़ों में चढ़ते हैं, तो उनको ब्रीदिंग इश्यूज आ जाते हैं। ब्रीदिंग इशू क्यों आएँगे, जब भाई सांस नहीं ले पा रहे, सांस की प्रॉब्लम हो रही। क्लियर हुआ? To due to this decrease in the density of air. क्यों? क्योंकि एयर वहाँ पे कम है, सी लेवल पे ज़्यादा है, जैसे जैसे ऊपर जा रहे एयर का जो है वो जो है डेंसिटी वो कम हो रही है, क्योंकि लिखा है ना एयर की जो डेंसिटी वो क्या होती है, वेरीज, मतलब कभी कम, यहाँ पे कम, ऊपर ऊपर जाते जाते, मतलब नीचे ज़्यादा, ऊपर जाते जाते कम, मतलब सी लेवल, ये सी लेवल है, सी लेवल पर डेंसिटी कैसी रहेगी, अच्छी ज़्यादा रहेगी, इसको प्लस प्लस ऐसे कर दो, और जैसे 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 ऊपर जाएंगे कैसी होने लग जाएगी, माइनस माइनस, कम कम होने लग जाएगी। क्लियर हुआ, आया समझ में? इसीलिए जो भाई ऊपर माउंटेनियर से जाते हैं पहाड़ों में, उनको ब्रीदिंग प्रॉब्लम हो जाती है। क्लियर आया समझ में? इवन मैं जैसे मेरे, मेरी दादी ने बताया था मेरे पापा को, पापा के बारे में कि ये लोग कहाँ जा रहे थे, केदारनाथ जा रहे थे, तो ऊपर ऊपर बहुत हाई हाइट पे चढ़ना पड़ता है। हम तो क्या है, मैं खुद भी जैसे मैं भी पहाड़ी हूँ, है ना, उत्तरा, उत्तराखंड मतलब मेरा जो गांव है उत्तराखंड है, तो हम भी पहाड़ चढ़ते हैं। जैसे छोटे में शायद, हाँ मैं आप ही की एज की तो रही होंगी, मैं सिक्स मैंने क्लास पास करी थी, मुझे याद है, तो मैं पहली बार उत्तराखंड गई थी। तो अब उत्तराखंड गई तो दो पहाड़ हमने उतरे और एक पहाड़ चढ़ के जा रहे थे, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होने लग जाती थी। आप वैसे भी फिजिकली थक जाते हो और उसके बाद ब्रीदिंग इश्यूज आते हैं। तो मुझे तो इतने नहीं आए थे, लेकिन मेरी दादी मेरे पापा के बारे में बता रही थी कि जब वो लोग ऊपर जा रहे थे केदारनाथ, तो पापा को ऑक्सीजन, मतलब उनको सांस लेने में इतनी ज़्यादा दिक्कत हो रही थी, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम लगी, तो वहाँ बैठ ही गए थे लगभग, ऐसा लग रहा था बस अब क्या ही हो जाएगा। तो ब्रीदिंग इश्यूज ऊपर की हाइट में जाते जाते होने लग जाते हैं। तो बात करें यहाँ जो हाइट, हाईएस्ट जो एवरेस्ट वगैरह चढ़ते तो उनको तो पूरी प्रिपरेशन रखनी पड़ती है। क्लियर हुआ? तो सी लेवल पे जो भाई एयर है वो डेंसिटी बढ़िया है, जैसे जैसे ऊपर जाओगे कम होती जाएगी, और कम होगी तो हमारी लाइफ एग्जिस्टेंस के लिए प्रॉब्लमेटिक है, ब्रीदिंग के लिए प्रॉब्लमेटिक है। क्लियर हुआ? आया समझ में? ये सब समझ में आया कि नहीं आया? तो ऑक्सीजन क्या है, हमारी लाइफ के लिए इंपॉर्टेंट है। कार्बन डाइऑक्साइड की बात करें तो प्लांट्स ट्रीज के लिए इंपॉर्टेंट है, और नाइट्रोजन जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स है उनकी ग्रोथ के लिए बड़ी ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कार्बन डाइऑक्साइड क्या काम करती है, जो हीट होती है, अर्थ जो रेडिएट, जो अर्थ हीट ऐसे निकालता है, अर्थ से जो हीट धीरे धीरे उठती है तो उसको कैप्चर करती है, और वो अब हीट कैप्चर करके रखेगी तो अर्थ कैसा रहेगा, वार्म रहेगा। नहीं तो फिर अगर वार्म नहीं कर पाएंगे तो कैसा रहेगा, कोल्ड हो जाएगा ना, ठंडी ज़्यादा रहेगी। लेकिन अगर इसका लेवल बढ़ जाए तो फिर दिक्कत है। कोई भी चीज़ चाहे वो ठंडी हो चाहे गर्मी हो, अगर ज़्यादा हो जाए तो दिक्कत वाली बात है। क्लियर हुआ? आया समझ में? कोई कंफ्यूजन तो नहीं यहाँ तक? चल, They have to carry with them oxygen cylinders to be able to breathe at high altitudes. जैसे कि मैंने आपसे कहा कि हाई एल्टीट्यूड में जैसे जाएंगे, जितना ऊपर ऊपर जाएंगे, इनको ऑक्सीजन सिलेंडर अपने साथ रखना पड़ता है। क्या रखना पड़ता है? ऑक्सीजन सिलेंडर रखना पड़ता है, क्योंकि उनको पता है ऊपर जाएंगे तो मिलने से रहा, शॉर्टेज हो जाएगी और फिर हमें ब्रीदिंग प्रॉब्लम होगी, तो हमारी, हमारी डेथ भी हो सकती है। तो पूरी तैयारी के साथ जाते हैं। क्या रखते हैं? Oxygen cylinders. The temperature also decreases as we go upwards. जो टेम्परेचर है वो भी क्या होगा, डिक्रीज होने लगेगा। टेम्परेचर भी, टेम्परेचर भी जो क्या होने लगेगा, कम होने लगेगा जैसे हम ऊपर ऊपर साइड जाएंगे। The atmosphere exerts pressure on the earth. Atmosphere क्या करता है, प्रेशर लगाता है, अर्थ में प्रेशर लगाता है, प्रेशर दबाव डालता है अर्थ में।
This varies from place to place, और ये प्लेस टू प्लेस डिफर करता है। Some areas experience high pressure and some areas low pressure. जैसे हम बोलते हैं ना, ये हवा का दबाव ज़्यादा है, हवा का दबाव यहाँ कम है, तो किसी किसी एरिया में प्रेशर कैसा रहेगा, यहाँ पे हवा का जो बोल रहे हैं यहाँ का दबाव जो रहेगा हाई रहेगा, और किसी किसी एरिया में लो प्रेशर रहेगा। एयर कैसे मूव करती है? Air move from high pressure to low pressure. Moving air is known as wind. Air क्या करती है? एयर मूव करती है high pressure to low pressure. Air कैसे मूव करती है? Air moves high pressure to low pressure. Air कैसे मूव करती है? हाई प्रेशर से लो प्रेशर। और एयर के मूवमेंट को क्या बोलते हैं? यहाँ पे लिखा हुआ है। इस मूवमेंट ऑफ एयर को हम कहते हैं विंड। इस एयर के मूवमेंट को हम क्या कहते हैं? विंड कहते हैं। और एयर कैसे मूव करती है? High pressure to low pressure. Clear? ये समझ में आया कि नहीं आया? एटमॉस्फेयर क्या करता है? अर्थ में दबाव डालता है, प्रेशर एग्जर्ट करता है, ठीक है। अब हम ये देखते हैं कि जैसे जैसे किसी किसी एरिया में जो प्रेशर है कैसा रहेगा, ज़्यादा रहेगा, दबाव ज़्यादा रहेगा, किसी किसी एरिया में दबाव कम रहता है। क्लियर? अच्छा, जो हमारी बॉडी है ना, अभी जैसे आपको फील नहीं होगा, हमारी बॉडी में जो एयर प्रेशर है, एयर है, वो क्या कर रहा है, हमें हमारी बॉडी पे दबाव डालता है। मुझे पता है यहाँ से भी एयर प्रेशर डाल रही होगी, यहाँ से भी डाल रही होगी, इवन आप भी बैठे होंगे आपको भी डाल रही होगी, पर आपको पता नहीं चलेगा, क्योंकि हम सोचते हैं ना कि अगर यहाँ से हमें प्रेशर पड़ेगा तो फील होगा कि कोई हमें ऐसे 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 दबा रहा है। लेकिन हम सबको एयर क्या कर रहा है, एयर ने पूरी तरह से हमें प्रेशर दिया हुआ है, ऊपर से भी, यहाँ से भी, इधर से भी, पीछे से भी, फिर हमें फील क्यों नहीं हो रहा? इसीलिए क्योंकि हमारी बॉडी भी काउंटर प्रेशर लगाती है, काउंटर में मतलब अपनी तरफ से हमारी बॉडी भी प्रेशर लगाती है, तो इसलिए हमें पता नहीं चलता। तो यहाँ से भी प्रेशर पड़ रहा है और हमारी तरफ से भी। पता है अगर हमारी बॉडी प्रेशर नहीं लगाएगी ना अपने तरफ से, तो हम ब्लास्ट हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? खून ही खून हो जाएगा पूरा, हम फट जाएंगे। क्लियर हुआ? आया समझ में? तो भाई एयर प्रेशर का ये रोल है। हमने देखा एयर क्या करती है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ मूव करती है, और ये जो मूवमेंट है एयर का, इसको हम क्या बोलते हैं? विंड। क्लियर? चलो, सो इसी के साथ जो हमारा टॉपिक है एटमॉस्फेयर एंड होता है। आई होप आपको गैसेस, एटमॉस्फेयर की layer, importance of oxygen, nitrogen अच्छे से समझ में आया होगा। एयर प्रेशर, एयर के मूवमेंट, विंड के बारे में जो हमने देखा सब आपको समझ में आया होगा। सो कमेंट में मुझे ज़रूर बताना और लाइक करना तो भाई बिल्कुल भी नहीं भूलना। इसी के साथ ये टॉपिक एंड होता है। अगर आप और भी लेक्चर्स की वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप Magnet Brains के यूट्यूब चैनल, एप्लीकेशन और वेबसाइट पे देख सकते हैं। E-Notes और ई बुक्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। ये सारे हाई क्वालिटी के कोर्सेज हैं जैसे कि CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, Vedic maths crash course, spoken English courses आपको अच्छी क्वालिटी में और 100% फ्री अवेलेबल है। आप हमें अदर प्लेटफॉर्म पर भी फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, एक्स, टेलीग्राम और व्हाट्सएप पे। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपना ख्याल रखें। Thank you so much for watching.